हेलो, मेरा नाम है भाविन, मेरा नाम है सिद्धी, आज हम लोग आपको वॉल्ड की और एक ब्यूटिफुल कंट्री लेके जा रहे हैं, जिसका नाम है पोलांड, आपको पता है कि जर्मनी ने पोलांड पे एटाक किया था और वहां से वॉल्ड वॉल्ड टू की स्टार्ट हो गई थी, येस, पोलांड का लिटरली मीनिंग होता है, जो लोग ओपन फील्ड में रहते हैं, एक ट्राइब जो ओपन फील्ड में रहती है, उसको कहत रहे हैं, पोलांड, येस, ये उसका मीनिंग है, पोलांड बहुत तरीके से कॉंप्लिकेटर है, पोलांड की हिस्ट्री अगर देखें तो बार-बार आकरमन हुए हैं पोलांड पे, लग-बग 40 टाइम्स अलग-अलग लोगों ने अटैक किया है, और अंदरूनी विद्रो के कारण, यानि पीपल के आपस की फाइटिंग के कारण, ये देश काफी बार तूट चुका है, पार्टिशन हो चुके हैं, in fact, 18th century में ये कंट्री तो completely मैप से मिट गया था, वापस ये 19th century में आया, और जर्मनी ने इस पे जब अटैक किया, तब ये कंट्री हो गया, पो कहते नहीं थे, क्योंकि उनको थोड़ी ना बता था कि World War 2 भी होने वाला है, तो World War 1 को क्या कहते थे, Great War, Great War कहते थे, World War 1 को, and जब World War 2 हुआ, तो First War को कहने लगे World War 1, and Second को कहने लगे World War 2, yes, Madam Mary Curie, इनका नाम सुना है अपने, yes, जिन्होने Nobel Prize जिता है, she was the first woman to win the Nobel Prize, and the only woman to win it twice in different science streams, yes, she was a Polish, फिर उनों एक फ्रेंच के साथ शादी किया, और उनका सर्नेम हो गया Curie, मैं आपको पोलाइंड के बारे में और एक इंडरेस्टिंग पात बता हूं, so, पोलाइंड के जो लोग होते हैं, उनका सर्नेम जेंडर के हिसाब से चेंज होता है, जैसे कि मेरा सर इन पोलाइंड, so, पोलाइंड का हिस्ट्री अमने देख लिया, आपको पता है, वोल्ड में, जीसुस क्राइस्ट की सबसे बड़ी स्टैच्व कहां पे है, it's in पोलाइंड, and Polish people, पोलाइंड के लोगों को पोलिश कहा जाता है, उनका और एक नाम है, जिनको कहते है, पोल् जो होते हैं, वो बहुत ही religious होते हैं, वो सारे religious चीजों को अच्छे से follow करते हैं, so, that's special about Poland, mushroom, उनके daily life का एक पार्ट है, बचों को छोटे से ही सिखाया जाता है, what is good mushroom and what is bad mushroom, कौन से poisonous होते है, कौन से non-poisonous होते हैं, आपने lamp देखी है, lantern, हम सब लोग ने यूस किया है, गा capital है Warsaw, वहाँ पे ये आज भी यूसर था, ये invention कहा है, this is invented by Poland, yes, so the capital of Poland is Warsaw, उनने दो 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 देखने हैं, World War I and World War II, and the currency is Polish Salty, is it salty very, it is salty, okay, इसको यसे याद कर सकता है, it is salty, but it is not salty, it is salty, and the language they speak is Polish, जसे निलांकी लंगजे लिए and पुलांकी लंगजे लिए पुलांकी लिए ऑाली. Yes, and it is also said to be the world's difficult language to learn, that's and from my side. So, today's question is, which is the tallest statue in Poland, bye!